हाय फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आप सभी का मैं अपने यूट्यूब चैनल में। BRLPS Bihar rural livelihood promotion society की तरफ से बहुत दिनों के बाद यहां पर बम्पर Vacancy आ चुकी है यंग प्रोफेशनल के पोस्ट पर बिहार सरकार के अंतर्गत, और यहाँ पर सैलरी भी ज़बरदस्त है। तो क्या Vacancy में रिक्वायरमेंट है, अप्लाई कौन लोग कर सकते हैं, लास्ट डेट क्या है, पूरी अपडेट आपको हम देने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख रहे हैं Bihar rural livelihood promotion society की तरफ से यहाँ पर Vacancy निकाली गई है, जिसको कि हम लोग जानते हैं जीविका के नाम से, ठीक है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ बिहार के अंतर्गत ये चलता है, जो कि यहाँ पर 534 ब्लॉक और 38 डिस्ट्रिक्ट में ये पूरा काम कर देगा, ठीक है। तो इसमें जो है देखिए क्या है, कुल 71 पोस्ट है और यहाँ पर दिया गया है कैटेगरी वाइज, और यहाँ पर जो है टोटल 71 पोस्ट है, ठीक है। और यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है ये थोड़ा सा यहाँ पर हट के दिया गया है, क्या है चलिए देखते हैं। यहाँ जो है maximum 3 years of relevant work experience होना चाहिए, और एज की बात करें तो 30 साल से अधिक नहीं होना चाहिए। एज जो है 11 जनवरी 2023 के अनुसार गणना किया जाएगा, और जो कैंडिडेट्स पास आउट होंगे वो यहाँ पर दिया गया है इंस्टीट्यूट, उसी से पास आउट होना चाहिए, वरना बाहर का नहीं होना चाहिए, वरना फिर आपको जो है ये बाहर कर देगा, आपको फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर कैटेगरी दिया गया है चार कैटेगरी में, कैटेगरी ए, बी, सी और आपका डी, चार कैटेगरी यहाँ पर दिया गया है, जिसमें कि आपको चार कैटेगरी में पहला कैटेगरी दिया गया है यहाँ पर ऑल आई आई एम्स, जितने भी आई आई एम्स हैं, Indian Institute of Management, reputed universities of U S, U K, I R M A, I I F M, all I I Ts, X L R I, D S C, F M, यानी जितना भी यहाँ पर दिया गया है उसके अनुसार आप यहाँ से पास किए हैं तो आपको जो है 57,500 पर मंथ मिलेगा, ठीक है। और बी कैटेगरी में X I M B, C I M P, T I S S, N I F T, C F T R I, N I D, D M I, N I M, Jaipur, यहाँ पर पूरा लिस्ट दिया गया है, इसको देख लीजिएगा। यहाँ पर देखिए Nalanda university, Indian Institute of Health Management Research Jaipur, इस तरीके का। और यहाँ पर 46,000 सैलरी मिलेगा इस इंस्टीट्यूट से पास किए हैं आप लोग तो। और यहाँ पर सी ग्रुप में यहाँ पर दिया गया है कैटेगरी में K S R M, I I R M, I I C D Jaipur, इस तरह का Azim Premji university Bangalore, N I R D Hyderabad, ठीक है, यहाँ पर दिया गया। इससे अगर पास किए हैं तो आपको 40,250 रुपये सैलरी मिलेगा, और इस सबसे आपको पोस्ट ग्रेजुएट या बीटेक किए हुए हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। हो गया ए, बी और सी कैटेगरी के बाद। अब नेक्स्ट है कैटेगरी डी का बात, जिसमें कि आपको बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी सबौर से पास किए हैं तो आप डी ग्रुप में भर सकते हैं।
Sanjay Gandhi Institute of Dairy Science, Birsa Agriculture University Ranchi, GB Pant University, Odisha University, इसे से बहुत सारा दिया गया है इसमें डी ग्रुप में, ये भी देख लीजिएगा। अगर आप इस सबसे पास हैं तो यहाँ पर चौंतीस हज़ार पाँच सौ सैलरी है और यहाँ पर आप कोई भी ग्रेजुएट डिग्री है प्रोफेशनल तो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन फोर ईयर का होना चाहिए। यहाँ पर आपको चार कैटेगरी में दिया गया है इंस्टीट्यूट, इसी से पास होना चाहिए, इसके अलावा किसी बाहर से हैं तो आप एलिजिबल नहीं है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर होगी आपको। तो यहाँ पर जो है ये कॉन्टैक्ट फिलहाल तीन साल के लिए होगा, लेकिन बाद में जो है आपका परफॉर्मेंस के आधार पर एनुअली आपको बढ़ाया जाएगा और जो सिलेक्शन होगा वो ग्रुप डिस्कशन और पर्सनल इंटरव्यू के द्वारा होगा, यानी कोई एग्जाम नहीं होने वाला, सीधा आपको यहाँ पर शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और आपको ग्रुप डिस्कशन और पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और यहाँ पर इम्पोर्टेंस जो डेट है वो आपको स्टार्ट ग्यारह जनवरी से शुरू हो चुका है ऑनलाइन अप्लाई, लास्ट डेट अट्ठाईस जनवरी 2023 है और जो ग्रुप डिस्कशन और पर्सनल इंटरव्यू होगा वो अट्ठाईस फरवरी से दो मार्च के बीच में आपको कभी भी बुलाया जाएगा शॉर्टलिस्ट करने के बाद। अप्लाई आप कैसे कर सकते हैं, ये रहा लिंक, ये लिंक पे क्लिक कीजिएगा आप तो आप अप्लाई कर सकते हैं यहाँ से, या B R L P S dot in जो Official Website है बिहार का, वहाँ पर जाके आप करियर वाले सेक्शन में जाके अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर जो है आप इस फॉर्म पे भी अप्लाई करके क्लिक कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपके सामने इस तरीके का फॉर्म ओपन होगा। यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डालना है, तब नेक्स्ट करना है और पूरा फॉर्म वगैरह ओपन हो जाएगा आपके सामने। ठीक है, तो यहाँ पर जो है जो भी इम्पोर्टेंट अपडेट थे मैंने आपको दे दिए। बाकी आप इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं और इसी चार कैटेगरी के अंतर्गत अगर आप किए हुए हैं कोई भी इंस्टीट्यूट से कोर्स तो अप्लाई कर सकते हैं अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो। बहुत ही अच्छा मौका है, B R L P S Bihar के अंतर्गत काम करने का मौका, सैलरी भी ज़बरदस्त है। ठीक है फ्रेंड्स, ये पीडीएफ मिल जाएगा आपको मेरे Telegram Channel पर। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.